सभी हमारे पत्रकार बंदूर आज का प्रेस वारता प्रेस कॉंफरेंस महतकून है और मुझे बताने में भी बड़ी खुशी हो रही है कि बिहार का जब चुना हुआ था तो दो हस्ट वो राष्ट्रे जनता दल को सबसे बड़े दल के रूप में जनादेश दिया था दो लोगों ने देखा सब लोगों ने देखा की भाजपा के लोग जो है उसके बाद संगल नार्जज़ पार्टी हुनी क्योंकि जो तीन सदसे विई पी कि थे वो उनके साथ जुड़ गए और मुझे प्रसंता इस बात की हो रही है, खुशी इस बात की हो रही है, कि फिर से पिहार विधान सभा में अगर सबसे बड़ा कोई दल है, तो वो राश्टी जनता दल फिर से हुआ है, यानि 76 पहले हमारे पास सीटे थी, विधाय की थे, अब जो की चार और AIM के सदस से जोगी हाथ से शेहनवाज भाई, मौमद अंजार नईमी जी बहादुर्गन से, मौमद इजार अश्पी कोचाधामन साथ, कोचाधामन से, और सईद रक्वदीन, रक्नुबदीन, एहमाद जो 22 से, जो है, जो AIM में थे, यानि AIM को पांच सीटे मिली थी, जिसमें की चार, विधायक, ये चारों विधायक, राष्ट्य जन्ता दल में जुड़े हैं, और पार्टी ने स्विकारता दी है, और आप सब लोग जानते हैं कि, जो भारतिय सन्विधान, भारतिय सन्विधान के दस्वी सूची, धाराचार के अंतरगत में इन लोगों ने राष्ट्य जन्ता दल में विलय किया है, यानि मिनिमम जो है, आपको किसी भी दल का अगर विलय होता है, तो 66 फीसदी होना चाहिए, और आप सब लोग जानते हैं, पांच में से चार जो एमेले जो जो जोइन किये हैं, यानि हमारे पास 80 फीसदी है, जो कि नियम काईदा भारतिय सन्विधान का जो अनुशेद जो है, शूची जो है, दस्वी, दस्वी सूची के धाराचार को फुल्फिल करता है, इसी टेक प्रस्ताओं दिया, जो इन्होंने अध्यक जी के नाम पे दिया चिठी, कि इन चारों की इक्षा है कि राश्टर जनता दल जोइन करें, तो फिजिकल रूप से हम लोग आज विहार विधान सभा भी गए, और फिजिकली जो है, चारों विधायकों की पेशी, आधर निया, अध्यक जी के समक्ष हम लोगों ने रख लिया, हम लोग मिलकर के भी आए हैं, और आप लोग सब लोग जान रहे हैं कि हम इन सभी चारों विधायकों का अभार प्रकट करना चाहते हैं, चारों विधायकों का हम धन्यवाद और आभार प्रकट करना चाहते हैं, कि इन चारों के आने के बेड़ जो अभी राष्ट्य जन्तादल के हैं, जिन्होंने अभी जोइन किया हैं, चारों आर्जीडी के नए विधायक का तालुक राष्ट्य जन्तादल से पुराना रहा हैं, तो इनकी वापसी जो है, घर वापसी हुई है, जिससे हमारा दल महागर्बंधन मजबूत हुआ है, और देश के हालाद को देखते हुए, इन लोगों ने जो फैसला लिया है, ये बकाईदा नीडर फैसला है, और हम लोग सब लोग चारों जो नए राष्ट्य जन्तादल के विधायक हैं, उनको राष्ट्य अधग जी से भी हम लोगों ने मिलवाया है, उनका भी आचिरवाद सभी लोगों से प्राप्त हुआ है, सभी लोगों पर, तो बड़ी खुशी की बात है, कि फिर से पुना इन लोग देश के अहलात को देखते हुए, इतना निडल फैसला लेते हुए, पुराने घर में वापसी इन्होंने की है, इसलिए हम लोग दिल से इसका स्वागत करते हैं, तो, हम चाहेंगे कि चारों जो गिधायक हैं, वो भी अपनी बात जो है, आप लोगों के साथ सामने रखें, उसके बात जो सवाल का जवाब होगा, हम सवाल का जवाब देखें, सब्सक्राइब Indira के मातलपरिए हम लोग एक प्रवाबदी ने चवादत जो गिधायक है, उसके विए बात जो अब से तो, हम लोग एक प्लेटफारम और आने का हम लोगैं है, कर देख रहा है इसे करो देरा जमावाइल पहले पर चल रहे हैं अभी शवाल बाद में पहले पर अफ़र बात रखेंगे अभी जो मुझत आहलाद में जो देश का परिष्टिती है करने के लिए हम लोग राजयत को जॉइन किये हैं और इसमें बहुत अच्छा रोल रहा हमारे संजय जी का भी जो हम लोग इस पाटी में आये और यह बहुत अहां फैसला था जो परदेश के लिए भी यह साबित होगा वक्त आने पर पता चलेगा कि हम लोग का जो मनसा था न करना और देश के हालाज को देखते हुए हम लोग लोग यह करना है चाहिनवाज जी है आप लोग जाने ही रहे हैं हम लोगों के पार्टी के कदावार देता रहें और श्रिमांचल के जो गांधी किराते थे पर यह तसलिमदीन साहब उनके यह सहजादे हैं चोटे पुत्र आई मैं मोका दिया हम इसके लिए उनका शुक्र गजार करते हैं प्डूसरी आप देखे होंगे जो मौजूदा चुनाओ अभी कुछ परस पहले हुआ था आप बंगाल करशाना में इंगो बादिजिए माप उत्तर परदेश का चुनाओ देख लिए उत्तर पर देश का च सब्सक्राइब करने की कोशिश उसी क्रम में उसी दोनों प्रदेश का रिजल्ट को देखते हुए हम लोग जिस छेत्र से आते हैं जोकी हाट से आते हैं सिमान चल से आते हैं वहां के अल्प संध्याइब लोग चांगे थे कि हम तमाम लोग फिर से बिहार में जो सबसे मजबूत से कुलर पार्टी है हम उसका हाथ को मजबूत करें उनकी लराई को आगे बराएं और सिमान चल की जो बदहाली है उसको सब लोग मिल करके दूर करें अब बोले हैं अब पार्टी से अब पार्टी से इंविड़्ान सुखिणा और अभी मोज़ूता हालात है कि अपने युवा नेता मामने तेजसी को साथ जादब जी के नैप्रितों में इस पार्टी भी सदस्ता ग्रहेंटी है और सीमांचल में संगठन को मजबूद करके उन्हों नया बिहार बनाने का प्यास करते हैं अब इस मामले पर आप लोगों ने साफ तोर पर ये कहा कि जो देश के हालात और आप लोगों ने घटनाएं भी देखे होंगी जाय वद्यपूर्वया कहीं भी हिंसा होती है जो कट्टर पंथ है कट्टर पंथ के लिए कोई जगा नहीं होने चाहिए और हमारा साफ मानना है कि जितने सेकुलर फोर्सेज हैं या आने वाला जो पार्लेमेंट का चुना होने वाला है उसमें भी हम लोग चाहते हैं कि जितने सेकुलर फोर्सेज हैं वह मजबूत हों एकजुट हों सेकुलर फोर्स जब हम बोलते हैं तो किसी धर्म से नहीं जोड़ा देखा रहता है हर धर में कुछ सेकुलर विचादारा के होते हैं कुछ कटरपंत होते हैं लेकिन हम सेकुलर फोर्सेज की बात करने कि सब लोग गो को एक जुट होने की आवश्यक्ता है क्योंकि आज देख लिजे पहले से ही जनता देश की बेरोजगारी से गरीबी से लचारी से बेवसी से ना सिच्छा है ना चिकित्सा है और जहां से ये विधायत जो चुनके आए हैं वो बिहार का सबसे गरीब इलाका जो कि सिमांचल है और अभी जो पुड़ा बार की सिती बड़ी हुई है तो उस हालात में पहले से ही इतनी ज़ादा मुसीबत हमारी देश की जनता बिहार की जनता जेल रही है वो कम था क्या जो इस तरह का पॉईजिन जहर समाज में घोला जा रहा है जहां एक भाई को दूसरे भाई के प्रती लड़ाया जा रहा है चाहे नुपूर शर्मा का ब्यान हो उसकी भी निंदा है चाहे जो उद्यपूर की घटना है हम उसकी भी कठोर निंदा करते हैं और हिंसा और संप्रदाइकता से हम लोग लगत्तार जो है लड़ते आ रहे हैं विचार जो हमारा विचार धारा है कि सब लोगों को पता है हम लोग सब लोग चाहते हैं कि देश में अमन हो चान्थी और खुशाली हो भाइचारा आज अमन छी गया चैन छीन गया खुशाली छीन गई कोई वर्ग चाहे युवा हो महिला हो महिला सुरक्षीत नहीं है लॉड़ की हालात आप देख रहे पूरे देश भर में आपस्तिती देख लिजे हर जगा क्राइम हो रहा है गरीबी है ना मजदूर खुश है ना किसान खुश है ना छात्र खुश है तो इस हालात को देखते हुए सभी लोगों ने निन्ने लिया है और हम लोगों ने खुशी जाहिर किये कि भाई इसे बल मिला और य जनता की मांग थी आम अवाम की मांग थी कि भाई बिहार में महागरबंदन राष्टे जनता दल को मजबूत कीजिए अगर कोई बिहार में संप्रदाइक सक्तियों को लड़ सकता है हडा सकता है जो हमने हडाया है आज तक भाजपा की हिम्मत नहीं हुई बिहार में की अके यह क्या है इसलिए हम लोगों ने शुरुवात से हम लोगों ने लड़ाई लड़ी और इस लड़ाई को हम लोग आगे लड़ेंगे और हम लोग जीत हासिल करेंगे कोई कोई ओपरेशन सर्जरी थोड़ी ना होता है इसाब कोई सर्जरी ओपरेशन नाम भाई हम लोगों की क्या ताकत है जो बीजेपी की है उसे साब से यह तो एक विचार की लड़ाई में विचार धारा से जो लोग जुड़े हैं जो जनता की मांग है उससे यह लोग आए हैं जो समय की मांगती उससे जुड़े हैं वन्हा आप तो जानते हम तो विपक्षी दल हैं लेकिन फिर भी बिहार की जनता ने महागरबंधन को जनादेश दिया वो अलग बात है कि चोड़ दर्वाजर से कोई सरकार आई और बनी लेकिन इतना मजबूत विपक्ष बैमानी के बाद भी हम लोग इतने मजबूत हैं कि लगबग जो है जादा दूर नहीं है सत्ता से फिर भी हम लोगों को संता का लालच नहीं है लोब नहीं है औरों को होता है और है भी वो दिखता भी है चलकता भी है लेकिन हम लोगों को इतना रशाकसी में भाजपा जदी वापस में लड़ रहा है फिर भी बेजत कर रहे हैं दूसरे को फिर भी बने हुए साथ यह दिखाता है कि कितना सत्ता का लालच है लोब है लेकिन हमारी लड़ाई चलती रहेगी एक विचार की लड़ाई है और पूरे देश में दो विच अधारा की बीच लड़ाई है और लड़ाई जो अहिंसा में विश्वास करता है जो अमन चैन भाईचारा में विश्वास करता है जो देश का उत्थान में विश्वास रखता है विकास में विश्वास रखता है जीत उसकी होगी जो नफरत की राज़िती करते हैं जूट पोलने का फैक्टरी जिन लोगों ने खोल रखा है जो मानुफैक्टरर है होल सेलर है डिस्ट्रिब्यूटर है उनको जनता सबक सिखाईगी बड़ा जटका लगा है कहीं ने कहीं बड़ी पार्टी थी ने अब कैसे हुई नहीं हुई अब हमको तो अब कौन किसको लोग हमको अपना काम करना है अपने था चाहिए लड़ाई जारे है संगर जारे है कारवा बनाते जाएंगे कि यह आता है अरांग से आता लोग अ